जी हाँ जापन में डाक्टरों के एक समुह ने खोज की है कि किस परकार मनुष्य की उम्र बढ़ाई जाए सभी जानते हैं कि जापानी लोग सो साल से अथिक वर्षों तक आसानी से जीते हैं जानिये कैसे संभव है ये इस वीडियो में देखेंगे कि विज्ञानी को द्वारा बताए गए तरीके से सिर्फ और सिर्फ केवल पानी का यूज करकी कैसे लंबी आयू पाए जाए सबसे पहले बात करेंगे किस की किस परकार पानी हमारे लिए जान लेवा है पहले जान लेते हैं कि जान कैसे ले जाता है पानी जबकि जल को तो जीवन कहा है आप पहेंगे कि जल को तो जीवन कहा है तो पानी जान कैसे ले सकता है जबकि ये हमारे शरीर के सतर परतिशत भाग का निर्मान कर सकता है तो हम जल के भी ना कैसे दे सकते हैं लेकिन नहीं फ्रेंट्स आज मैं बात कर रही हूँ फिज का ठंडा चिल्ड पानी पीना हमारे लिए कितना खतरनाक हो सकता है आप पूरा डिटेल देखिएगा फिर मैं आपको ये बताती हूँ कि पानी का प्रेख कैसे करेंगे तो लंबी आयो हमें मिल जाएगी तो सबसे पहला नुकसान जो है ये है कि ठंडा पानी दिल की चार नसों को बंद कर देता है और दिल का दोरा पढ़ने की संभावना अतिक हो जाती है हाँ अगर ठंडा पानी कम उम्र में तो पता नहीं चलेगा कि ये नुकसान कर रहा है लेकिन भुडापे में ये अवश्य नुकसान पहुँचाएगा कॉल डिंग हार्ट टैक का प्रमुख कारण है ठंडा पानी लीवर को खराब कर सकता है हमारे लीवर को ये बिल्कुल खराब करतेगा और हमारी पाचन शक्ती बिल्कुल ही खतम हो जाएगी हम प्रती दिन कुछ भी तलाब होना खा लेते हैं अगर तो वो सारा फैट हमारे जिगर में जमा हो जाएगा करके चिपका देगा ये थंडा पानी हमारे जिगर में उस फैट को खोज हुई है कि जिगर कत्यार ओपन के लिए जितने भी लोग वेट कर रहे हैं अधिकांश लोग थंडा पानी पीने के कारण बिमार हुए हैं ठंडा पानी पेट की आंचिक दिवारों को प्रभावित करता है जिहां फैंस कैंसर में बड़ी आंथ को भी ये बहुत जादा नुक्सान पहुंचाता है तो आज फिर केखेंगे कि जापानी डॉक्टर्स के एक समुहुने क्या पुष्टी की है कि कुछ स्वास्थी समश्याओं का हल करने में 100% गरम पानी कैसे उप्योगी है गरम पानी जो है माइग्रेन, हाई विपी, लो विपी, जोडों का दर, दिल की धड़कन अचानक बढ़ जाना, या घट जाना, मीरगी, कॉलेस्टोल का लेवल पढ़ना ये सब समश्याओं जो हैं, पेटों पेट की समश्याओं हैं, भूख की कमी हैं, आँखें, कान और गले से सम्बंदित बिमार्याओं तो इन सब का क्या इलाज किया जाए, इस तरह से हम इने केवल पानी का उप्योग करके ठीक कर सकते हैं वग्यानिक तरीका सुन लेते हैं, ये तरीका है कि हमें प्राते उठकर अपने प्राते कामों से निवरत होकर के सवा लीटर पानी लेना है एक साफ बरतन में सवा लिटर पानी लेकर के इसे गुनगुना से थोड़ा जादा करना है गरम करना है यानि कि गरम इतना भी नहीं होना चाहिए कि इसे उबालना नहीं है हमें गुनगुने से थोड़ा जादा और बिल्कुल गरम से थोड़ा कम यानि कि थोड़ा जाला गुन-गुना पानी होना चाहिए इसके हमें चार गिलास पानी जो हैं लेकर के रखने हैं बैठना है और इसमें से एक-एक गिलास पानी धीरे धीरे करके बैठ करके पीना है खड़े हो करके नहीं पीना है शुरुआत में पानी पीना शुरू करेंगे तो असुईधा होगी लेकिन धीरे धीरे पानी की मात्रा बढ़ाते जाएंगे तो आपको चार गिलास पानी पीने की आदत हो जाएगी इस तरह से यदि आप पानी का प्रयोग करेंगे तो आपको कभी भी किसी प्रकार की बिमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा दूसरा पानी का जो उपाय है वो ये है कि रात में आप दस दाने मेथी और आधा चम्मच सोट को भी हो दे प्रते निव्रत हो करके इस पानी को चान करके थोड़ा गरम करके चेवन करें और देखें कि किस प्रकार से किस प्रकार से हमारी सेहत में हमें तुरंत असर दिखाई देना शुरू हो जाएगा जिहां फीच के चिल्ड वाटर पीनी से हमारी जान जा सकती है समझ लीजिए दोस्तों जान लीजिए कि विशेश कर जब ये पानी हम खाना खाते ही अगर पी लेते हैं तो ये हमें कैसे बिमार बना देता है थंडा पानी पीने से चठरागनी मंद पड़ जाती है जिससे भोजन पचाने में अत्यथिक परेशानी होती है और पाचन से रिलेटेड जितनी भी बिमारियां है ये कि कहा जाता है कि सारी बिमारियां पेट से शुरू होती है और पेट पर ही खतम होती है तो जितनी सारी बिमारियां है सब हमारे पेट से शुरू होती है तेंडा पानी पीने से गला खराब और जुकाम की शिकायत आम सुनने में आ जाते है सेरदर्द और माईग्रेन की बिमारियां फुद्पन हो जाते हैं तो अगर ये इस जायनकारी को आप ये समझते हैं कि आप पहले खुद आजमाएं मुनासिब लगे तो ये फर्मूला आप पहले खुद पर प्रयोग करें और इस जानकारी को खुद तक मत रखें अपने परिवार दोस्तों रिष्टेदार और आसपरोस की सभी लोगों को अवश्य बताएं अगर आपको वीडियो पसंद आया जानकारी पसंद आई तो शेर कीजिए लाइक कीजिए धन्यवाद